तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? तो भाई स्वागत है आपका हमारे एक नेक्स्ट वीडियो में। तो इस बार हमारे सामने खड़ी है i20, Hyundai i20 के बारे में बात करने वाले हैं। सारी चीज़ें, सारे डिफरेंसेस इसके कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। और आप सभी लोगों से, सभी भाइयों से, मेरे जितने भी प्यारे भाई वीडियो को देख रहे हैं, उन सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, थोड़ा सा यार चैनल को सब्सक्राइब करना और भाई वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि वीडियो हमारी अच्छे से चल पाए और चैनल हमारा आगे तक बढ़े। थोड़ा सपोर्ट दिखाना आप अपना, ठीक है। फ्रंट की प्रोफाइल की बात करेंगे तो फ्रंट से कुछ इस तरीके का लुक निकल के आता है गाड़ी का, पूरा बढ़िया वाला। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ दिखाना चाहूँगा भाई साहब, यहाँ देखो डीआरएल शेप है, बिल्कुल चेंज हो गई है। यहाँ पे पहले एक मतलब अजीब सी वो मिलता था एक डिज़ाइन, बट यहाँ पे पूरा एक डीआरएल का सेटअप ये वाला चेंज कर दिया गया है। ये बहुत ज़्यादा बढ़िया और एक यूनिक चीज डिफरेंसेस है। इस तरीके का ये आपको दिखने में लगेगा जब इसको जलाएंगे तो। हेडलैम्प्स इसके हैलोजन सेटअप बेस मिलेंगे, पूरा अंदर आपको बल्ब है हैलोजन का ही मिलेगा, पीला ही जलता है, ठीक है। बट ऑटो है वो, अगर आप उसे ऑटो में कर देंगे तो मतलब वो ऑटोमेटिक होता है, इवनिंग में अपना आप जल जाएगा इस तरीके का। नीचे आपको वही ब्लैक ग्लॉसी वाली स्क्रिप्ट है जो कि सिल्वर में कर दी गई है, पहले भी इसी तरीके की सेम मिलती थी। यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक कलर की ग्रिल ये भी पहले देखने के लिए मिल जाती थी। Hyundai का लोगो जो कि बिल्कुल चेंज हो गया है, पहले वाला नहीं है, ये चेंज हुआ है। तो ये पूरा ओवरऑल सेटअप हमारा फ्रंट प्रोफाइल का। भाई साहब पिछहत्तर सौ सत्रह सौ पिछहत्तर एम एम की इसमें विड्थ मिलती है गाड़ी में, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी खासी गाड़ी को बना देती है। साइड प्रोफाइल पे आ गए हैं, साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके का आपको देखने के लिए मिल जाता है। व्हील बेस बहुत तगड़ा वाला मिलने वाला है, इसके अंदर आपको पच्चीस सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस इस कार में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। चौ-, चौड़ाई में आपको बता चुका हूँ, लंबाई 4 मीटर से थोड़ी सी कम है, यानी कि three double nine point five M M की इसमें आपको लेंथ देखने के लिए मिल जाती है। वहीं बात करेंगे इसके हम व्हील बेस की। व्हील बेस मैंने आपको बता दिया, पैसों की और बात बता देता हूँ आपको। एक्स शोरूम आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये की एक्स शोरूम पड़ती है और आपको ऑन रोड साढ़े नौ लाख रुपये के आसपास ही आपको देखने के लिए पड़ जाएगा, पड़ जाएगी। इसके अलॉय व्हील पे नज़र मारो आप, ड्यूअल टोन कलर हो गए हैं तो अच्छे लग रहे हैं, नकली वाले अलॉय व्हील हैं वैसे तो ये देखने के लिए, मगर अच्छे लग रहे हैं और बढ़िया भी लग रहे हैं। इसी तरीके के आपको शोरूम से ये लग के मिलेंगे, बाहर से कोई एक्सेसरीज़ का काम नहीं है। अब हम इसके टायर प्रोफाइल की ओर बात कर लेते हैं। टायर इसमें आपको R sixteen one ninety five fifty five R sixteen के टायर मिलने वाले हैं, प्रोफाइल है। ये तो हो गई बाहर की पूरी की पूरी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी। ये जो इसका एक्सटर्नल मिरर है ये ऑटो फोल्डेबल और ऑटो एडजस्टेबल दोनों चीज़ें इसमें आपको मिल जाएगी। बी पिलर ब्लैक डॉट मिलेगा पूरा, और इसका व्हील बेस मैंने आपको बता चुका हूँ वन सेवेंटी एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है और थर्टी सेवन लीटर का फ्यूल फिलर कैप इसमें आपको यहाँ पे कैपेसिटी मिल जाएगी। पीछे का जो ये टेल लाइट का डिज़ाइन है भाई सब जेड करके चलती है ये, यहाँ से पूरा की पूरी ऐसे यहाँ से क्रोम का जो काम हो रखा है यहाँ से इस तरीके से जेड करके पूरी कनेक्ट हो जाती है, जो कि बढ़िया लगती है। और यहाँ पे आपका इंडिकेटर की प्लेसमेंट बराबर में मिल जाती है, ठीक है। नीचे का पूरा ग्लोसी ये भाई साहब देखो, और सिल्वर कलर में जो क्लाइटिंग का काम किया हुआ है ग्लोसी ब्लैक के साथ बम्पर पे, बहुत ज़्यादा बढ़िया लाजवाब लगता है देखने में। और इसमें दो दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स का भी ऑप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है, तो ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी। वाइपर इसमें पहले भी नहीं आता था, defogger, high mounted stop lamp, ऊपर आपको शार्प एंड एंटीना, ये चीज़ मिल जाती है देखने के लिए। तो ये है पूरा हमारा पीछे का पूरा सेटअप, यहाँ कैमरे की प्लेसिंग है नीचे, ठीक है। ये तो हो गया बाहर की सारी जानकारी। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर, अंदर से और बात करेंगे। तो अब कर लेते हैं अंदर से बात भाई साहब। सबसे पहले चाबी के दर्शन कराऊंगा मैं आपको। चाबी इसमें इस तरीके की कुछ मिलेगी, फ्लिप की, मतलब ठीक है, बढ़िया है, फ्लिप की एकदम बढ़िया है, गाड़ी भी अच्छी है। तो यहाँ पे लॉक अनलॉक और नीचे वाले को थर्ड नंबर को प्रेस करके रखेंगे तो इससे अपना बूट स्पेस, अपना बूट ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं अंदर, गाड़ी के अंदर से दर्शन करते हैं। यह है अपना अंदर का कुछ माहौल इस तरीके का। वैसे तो ज़्यादातर गाड़ी में ब्लैक कलर की थीम देखने के लिए मिलती है, बट इसमें डोल टोन कलर में इस तरीके का कुछ देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि पहले ये गाड़ी ब्लैक ही इंटीरियर में आती थी, फुल ब्लैक इंटीरियर के साथ। अब मगर कुछ ज़्यादा चेंजेस हो कलर का यूज़ कर लिया है। तो नज़र मारेंगे यहाँ पे कुछ सॉफ्ट टच है, नहीं सॉफ्ट टच तो नहीं है, ये कुछ इस तरीके का बीच कलर में मिल रहा है। थोड़ी सी ये शेप चेंज हो गई है दरवाजे की, ठीक है। ये भी सॉफ्ट टच नहीं, हार्ड टच है। पावर विंडो के कंट्रोल से मिल जाते हैं। ये है अपना वन टाइम डाउन, और यहाँ पे ओ आर बी एम के लिए कंट्रोल यहाँ पे, और बोतल होल्डर, स्पीकर ग्रिल, एक दो तीन चार स्पीकर्स मिल जाते हैं, दो ट्यूटर की प्लेसमेंट मिल जाएगी इसके अंदर आपको। और यहाँ पे अपना चाबी रख सकते हैं। सीट्स में आपको ड्यूल टोन कलर में ही देखने के लिए मिल जाएंगी, और सीट की हाइट एडजस्टमेंट मैनुअली आपको मिलेगी इसमें। हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। अंदर का पूरा माहौल इस तरीके का। छः एयरबैग इस गाड़ी के अंदर मिलेंगे आपको देखने के लिए, छः एयरबैग। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया कर दी गई है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर बैठेंगे, अंडर थाई सपोर्ट चेक कर लो। अंडर थाई सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया है। पच्चीस सौ अस्सी एम एम का ग्राउंड व्हील बेस मिल रहा है, तो भाई साहब स्पेस के मामले में तो बहुत बढ़िया गाड़ी है। ऑन करते हैं इग्निशन, मैं आपको दिखाता हूँ ऑन करके। इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वही पहले वाले देखने के लिए मिलता है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं कंपनी ने। यहाँ पे आपको पूरा का पूरा अपना स्पीडो देखने के लिए मिल जाएगा, और यहाँ पे सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको टैकोमीटर मिल जाएगा। देखो स्पीड, वाह भाई एकदम लाजवाब वाला। बीच में एक एम आई डी, सारे यहाँ पे कंट्रोल्स देखने के लिए मिल जाएंगे आपको, और इसमें कुछ पीप पीप वाली लाइटिंग वगैरह सब चीज़ें मिल जाएंगी। स्टीयरिंग आपका टिल्ट विद टेलीस्कोपिक दोनों ही देखने के लिए मिल जाता है बटरफ्लाई शेप में, और सिल्वर की कुछ फिनिशिंग इसके साथ। यहाँ पे क्रूज कंट्रोल मिलता है, ये चीज़ बहुत बढ़िया हो गई। यहाँ पे वॉइस कमांड और इंफोटेनमेंट के टेलीफोनिक के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाते हैं, तो ये भी चीज़ लाजवाब वाली है, ठीक है। इधर हेडलाइट ऑटोमेटिक कंट्रोल्स मिल जाएंगे, और इधर वाइपर्स के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये हो गया हमारा स्टीयरिंग का पूरा। और भाई साहब ये अंदर का कुछ लेआउट इस तरीके का आपको फुल देखने के लिए मिल जाता है। इंफोटेनमेंट हमारा ग्लॉसी ब्लैक कलर के साथ, इस पर कुछ इस तरीके की टेपिंग वगैरह ये कर करी हुई है, यानी प्रोटेक्शन के लिए। एट इंचेस का इस पर आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगा। ऑटो एप्पल कार प्ले ठीक है, सपोर्टेड है, वायरलेस होगा पूरा, जो वायरलेस काम करता है, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है। और इसका साउंड जो है कोई भी बंदा इससे नाखुश नहीं है, बढ़िया है, अच्छा साउंड देता है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। ऑटोमेटिक एसी है तो वैसे भी यार, और लुक्स भी वैसे गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताना आपको कैसे लगे। ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहाँ नीचे मिल जाएगा और इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन नहीं दिया है। स्पोर्ट वेरिएंट है ये, स्पोर्ट वेरिएंट के बारे में मैं आपको बात कर रहा हूँ, ये वाला जो वेरिएंट आप देख रहे हैं, ठीक है। मैनुअली ट्रांसमिशन यहाँ पे आपको मिल जाता है। देखो बैक गियर इंगेज करेंगे तो यहाँ से सेंसर बैक कैमरा मिल जाता है। गाइडलाइन चेक करेंगे, गाइडलाइन भी इसकी मूव कर रही है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे। ये चीज़ बहुत बढ़िया है। Hand brake, two cup holders यहाँ पे मिल जाते हैं आपको। स्पेस बहुत बढ़िया है। हेड रेस्ट इसमें आपको एडजस्टेबल नहीं मिलेगा, फिक्स है। तो हेड रेस्ट के तो हैंड रेस्ट इसका अगर थोड़ा सा एडजस्टेबल हो जाता अच्छा हो जाता मेरे हिसाब से। तो I R B M यहाँ पे मैनुअली एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ नहीं मिलता आपको। इस साइड आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है। यहाँ पे सनग्लास होल्डर, ये चीज़ भी बढ़िया है। यहाँ पे लाइट हेलोजन वाली पीली पीली लाइट मिल जाती है देखने के लिए। तो ये यहाँ पे माइक की भी प्लेसिंग है, ठीक है। ग्लोब बॉक्स रह गया, ग्लोब बॉक्स देख लो, इस तरीके की डेप्थ मिल जाएगी। और ये हो गया पूरा अंदर का सारा का सारा माहौल मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे एबीसी के साथ डेड पेडल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे जो बटन आप देख रहे हो ये वाले traction control, ABS, EBD, hill hold, यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे सेफ्टी वाली ये वाला बटन मिल जाएगा। और यहाँ पे ऑटो आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन देखने के लिए यहाँ पे मिल जाता है, और ये लाइट के एडजस्टमेंट करने के लिए, ठीक है। ये तीन बटन इस तरीके के आपको यहाँ मिल जाएंगे। बूट स्पेस के बारे में बात करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक मैग्नीशियन आपको ऊपर बटन यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा। 311 लीटर का बहुत बड़ा सा बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है। चीज़ बढ़िया है। पार्सल ट्रे, ठीक है। लैंप यहाँ पे नहीं मिल रहे हैं एक भी, यहाँ पे हुक मिल जाएंगे। हुक यहाँ पे देखो लगे हुए हैं। नीचे देखते हैं इसके क्या मिलेगा। टायर और स्पेयर व्हील हमारा कितने इंचेस का है देखेंगे, वैसे छोटा ही होगा क्योंकि आजकल यार सभी गाड़ियों में छोटा इंच है, पंद्रह इंच का ही मिलेगा, पंद्रह इंच का देखने के लिए मिलेगा। अब चलते हैं, बूट की बात हो गई, गाड़ी के अंदर के बाहर के सबकी बात हो गई। अब करेंगे इंजन के बारे में बात। इंजन रह गया हमारा लास्ट, इंजन के बारे में बात करेंगे और फिर हम करेंगे अपनी वीडियो को डी एंड, ठीक है। इंजन के बारे में सारी स्पेसिफिकेशन मैं आपको, तो भाई साहब इंजन के बारे में अच्छे से बात करेंगे। यहाँ पे अपना बोनट अपना ओपन कर लेते हैं, बोनट ओपन करते हैं, एक मिनट रुको, ये हो गया। तो यहाँ पे आपको ये मिल जाता है कापा सीरीज़ का, यानी के सीरीज़ का 1200 सीसी इंजन, पेट्रोल इंजन 4 सिलेंडर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपको 82 bhp की पावर और 114 एनएम का टॉर्क निकाल के देता है। इंजन रिफाइंड है, बढ़िया है और रिफाइनमेंट भी बहुत ही अच्छी है गाड़ी की, एरी एरी ज़्यादा फील होती है और रिफाइनमेंट भी बहुत बढ़िया, तीन बार कह रहा हूँ। A B S E B D वहाँ पे प्लेसमेंट की हुई है। इस तरीके का पूरा इंजन का सेटअप है और यहाँ नीचे कुछ भी कवरिंग के लिए नहीं है। माइलेज की बात करें तो 20 का माइलेज कंपनी क्लेम करती है और जो लोग इसको यूज़ कर रहे हैं उनका रिव्यू 17, 18, 16 का ये अचीव करने के लिए बताते हैं वो कि 16 से 17 का माइलेज इसमें अचीव करते हैं वो लोग, ठीक है। तो ये इसकी प्राइसिंग की बात करेंगे, यह है अपना स्पोर्ट वेरिएंट। मैंने आपको बताया था साढ़े नौ लाख रुपए, लगभग लगभग साढ़े नौ लाख रुपए प्लस ही आपको ऑन रोड पड़ जाती है, ठीक है। और अपने एरिया के अकॉर्डिंग आप गूगल पे जाके चेक कर सकते हैं वैसे तो, ठीक है। एक्स शोरूम साढ़े आठ लाख रुपए करीब की इसकी प्राइसिंग है, साढ़े नौ लाख रुपए समथिंग ये आपको ऑन रोड पड़ जाती है। इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी हमारी, ठीक है। और ये वाली हमारे i20 Sport Variant की, तो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना। मैंने आपको पूरा एक डिटेल रिव्यू देने की कोशिश की है इस वीडियो में। इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा और लाता रहता हूँ, तो please stay connected to my channel और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट करें तो बिना सब्सक्राइब किए चैनल को बिल्कुल भी मत जाना।